लोटस आईरवदा इंडिया में आपका स्वागत है मैं हूं पल्च अधरी आज हम बात करेंगे बच्चों को रोज करा है डीप ब्रिधिंग एक्सराइज सहत को मिलेंगे कई सारे फाइदे तो आई शुरू करते हैं आज का वीडियो गहरी ब्रिधिंग एक्सराइज को गहर और प्रमों में ऑक्सिजिजन की मांत्रा भण जाती है और तनाव कम होताए गहरी सांस लेने 생 complaint रूम को चरीख ऑर मन को सान्ती मिलती है और तनाव कम करने में मदद मिलती है गहरी सांस लेने से बेलड्च सर्कुलेशन बेदर होता है और हिर्दे की कारेच्छंता सुधरती है डीप ब्रीधिंग एक्सेसाइज से इम्मिनुटी मत्पूत होती है और सरीर के रोगों से लड़नी की छंता भी बढ़ती है बच्चों की सहत के लिए डीप ब्रीधिंग एक्सेसाइज के कई फाइदे हैं जो मैं आपको बता रहा हूं से बच्चों के लिए डीप ब्रीधिंग एक्सेसाइज के फाइदे हैं गरी सास लेने से बच्चों के मन को सांति मिलती है और तनाव कम होता है निवित अब्यास में बच्चों की ध्यान केंदिद करने की छंता बागती है में बेडर ध्यान और इकागरता से बच्चे को पढ़ाई में मदद मिलती है डीप प्रीधिंग एक्ससाइस के मदद से फेप्रों में ऑक्सिजन की मात्रा बाड़ जाती है जिससे सरीर के सबी अंगों को परियाप्त ऑक्सिजन मिलती है नेमित रूप से deep breathing exercise करने से immune system मजबूत होता है जिससे बच्चे के रोगों से बेहतर तरीके से लड़ सकते हैं deep breathing exercise की मदद से बच्चों के mood को सुधाने में मदद मिलती है गरी सास लेने से फेपरों की छमता बरती है और स्वसन पढ़ाले मजबूत होती है अस्तमा या अन्न स्वसन समस्याओं वाले बच्चों को रहात मिल सकती है सास लेने की पिक्रिया की मदद से नीद में सुधार होता है और पाचन तंत्र को मजबूत बनाने में मदद मिलती है बच्चे डीप ब्रीधिंग एक्सराइस करें डीप ब्रीधिंग एक्सराइस करने के लिए आराम दया के स्थिति में बैठें या लेट जाएं आकों को बंद कर लें और आराम से बैठ जाएं अपनी नाक से दीरे दीरे गरी सांस लें अपने पेट को फैलने दें ताकि आपके फेपड़े पूरी तरह से आक्सीजन से भर सकें सांस को अंदर लेने के 5 सेकंड के लिए रोकें, आपने मुझ से पूरी तरह से सांस छोड़ें, सांस छोड़ने की गति धीम होनी चाहिए, अपने पेट को अंदर की ओर खीचें ताकि फेफ़णों से हवा निकल जाए, इस पिक्रिया को 10 मिनुर तक दोहरा हैं, आप इसे दि रीब्रिधिंग एक्सराइस करने के टिप्स, बच्चों को कलपना करने दें कि वह एक बैलून फुला रहे हैं, गहरी सांस लेते हुए, पेट को फुलाएं, और धीरे-धीरे सांस छोड़ते हुए, पेट को सामन इस्तिति में लाएं, आपने हातों की पांच उंगलियों क का इस्तिमाल करके सबी उंगलियों के साथ गहरी सांस लें और छोड़ें, चार सेकंड तक स्वास लें, साथ सेकंड तक रोकें और फिर आच सेकंड तक छोड़ें, डीप रिदिंग एक्सराइज बच्चों के मांसिक, सारीरिक, भाबनात्पक्त, विकास के लिए फायदे बन सकता है, उमीद करते हैं कि यह जानकरी आपको पसंद आई होगी, तो यह था हमारा आज का वीडियो, आपको काशा लगा, हमें जोरू बताएं, धन्यवाद,